तो दोस्तों देख सकते हैं ये छोटा सा रूम है, बहुत ही छोटा रूम है। मेरा ऑफिस के लिए काम करता हूँ और यहाँ पर एक बेड है और यहाँ पर मेरा कंप्यूटर है, ये साइड में रखा है। तो मैंने पहले यहाँ पर डिसाइड किया था कि ये जो छोटा दीवार है यहाँ पर एसी बैठेगा, तो यहाँ से लेके पूरा ये जो एयर थ्रो करेगा एक साइड में रहेगा। तो मगर जो जो एसी मैंने चूज़ किया लास्ट में मैंने डिसाइड चेंज किया। पहले सोचा था ये छोटा घर है, 90 स्क्वायर फीट का रूम है, तो इसके लिए मैं पॉइंट एट टन का एसी लूँगा। तो जब मैंने परचेस करना चाहा तो तब मैंने डिसाइड चेंज कर लिया five star AC one ton, LG का जो लेटेस्ट मॉडल है वन टन का फाइव स्टार एसी, वो पॉइंट एट टन से भी कम जगह लेता है। तो इसीलिए मैंने यही डिसाइड किया कि वन टन का ही लूँगा, क्योंकि वो इन्वर्टर डुअल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है और 2023 का मॉडल है, बेस्ट इलेक्ट्रिसिटी भी कम आ, कम लेता है। जब आएंगे आपको मैं दिखाऊंगा। तो इसीलिए मैंने सबसे पहले कर लिया दो दिन पहले, यह से एक एक सेपरेट यहाँ से गया है, सेपरेट इलेक्ट्रिक कनेक्शन ले लिया है। ये जो इलेक्ट्रिक जो आया है और ये देख सकते हैं, ये जो बॉक्स है एसी का बॉक्स है, सब कुछ रेडी है। ये जो सॉकेट भी लगा के गया है। तो मैं आपको बताती हूँ कि इसमें कितना एम एम का वायर मैंने यूज़ किया और ये तार क्या मुझे मेन मीटर बॉक्स से लेना पड़ा या मैंने कहाँ से लिया। मैं मीटर बॉक्स से नहीं लिया, मेरे, मेरा जो सेकंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर है तो वहाँ पर मेरा mcb box है, वहाँ से मैं ये वायर ले आया और आपको दिखाती हूँ। ये जो वायर है मैंने 2.5 पॉइंट एम एम का जो वायर है वो मैंने यूज़ किया, 2.5 एम एम का वायर, और एमसीबी मैंने यूज़ किया है, देख सकते हैं मैंने 20 एम्पियर का एमसीबी मैंने यूज़ किया है। आप 16 एम्पियर भी यूज़ कर सकते हैं वन टन के लिए। तो इलेक्ट्रिशियन आए, वो 20 एम्पियर के एमसीबी दिया है। और ये देख सकते हो ऑन ऑफ स्विच देख सकते हैं, ये ऑन है, लाइट जलता है। तो ये आप खरीद सकते हो, अगर नहीं खरीदेंगे तो एसी के साथ ये नहीं आता। तो ये सॉकेट इलेक्ट्रिशियन आपको आके लगा देगा, उसका अलग, अलग से चार्ज करेगा। इसीलिए मैंने पहले से ही ये ख़रीद के रखा है। तो आप खरीद सकते हैं, नहीं खरीदेंगे तो इलेक्ट्रिशियन आके ये लगा देगा, एक्स्ट्रा इसका चार्ज लगेगा। तो ये है मेन मुद्दा। और ज़रूर से ज़रूर से आपका लोड देख लीजिए। अगर एक टन का एसी अच्छा कंपनी का फाइव स्टार एसी लगाते हैं तो आपको बहुत ही कम बिजली का बिल आएगा, क्योंकि रूम जब ठंडा हो जाएगा वो 200-300 वाट करंट लेगा।
जल्दी से कूल हो जाएगा। अभी मैंने ऑर्डर किया है, वो आने दीजिए। आ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा अनबॉक्सिंग, दो दिन में आ जाएगा हमारा एसी। तो उसके बाद मैं आपको पूरा डिटेल्स आपको बताऊंगा। फ्लोर का ये जो mcb box है, यह से ही लाइन गया है। यहाँ पे एमसीबी का कोई जगह नहीं है, इसीलिए एमसीबी मैंने डायरेक्ट बोर्ड से लिया है। ये पहले का काम ऑलरेडी हुआ था, इसी के लिए वहाँ से वायर गया है। देख सकते हैं आप ऊपर वायर चली गई है। अगर मैं इसको नीचे से लेता तो मुझे और भी बहुत खर्चा हो सकता, क्योंकि 2.5 mm का वायर है, इससे खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। और ये, ये इसमें से और भी कनेक्शन है। यहाँ पर जो गीज़र है, गीज़र का कनेक्शन है, आ, यहाँ पर जो माइक्रोवेव है वो भी कनेक्शन है। इसीलिए जो मेन वायर गया है वो फोर एम एम का वायर गया है। फोर एम एम का वायर ये सारे लोड ये सारे लोड लेने के लिए काफ़ी है। तो आप भी mcb box से ही लीजिए, नहीं तो मेन मीटर बॉक्स से लेंगे। अगर आपका मेरी तरह फर्स्ट फ्लोर का सेकंड फ्लोर के ऊपर आपका रूम है तो बहुत वायर लगेगा और ख़र्चा भी ज़्यादा होगा। तो ये काम यहाँ से लेके जस्ट सीढ़ी तक करवाने में मेरा तीन से चार हज़ार रुपये खर्चा हो चुका है। तो आप देख लीजिएगा यह, क्योंकि अर्थिंग भी है इसके साथ, बहुत ज़्यादा खर्चा होता है एसी के कनेक्शन में। इसके बाद इंस्टॉलेशन में भी तीन चार हज़ार लगता है।
तो दोस्तों वायर को आपको दिखा रही हूँ, ये है 2.5 mm का वायर, देख सकते हैं। तो ये बहुत ही महंगा आता है और आपको एक टन तो एकदम बेस्ट है, मेरा एक टन है, डेढ़ टन के लिए भी 2.5 mm वायर चल जाएगा। 1.5 mm की मत दीजिए, 2.5 बेस्ट है। तो यह से मेरा mcb box में ये वायर गया है, क्योंकि mcb box से जो सारे कनेक्शन है उसका वायर जो मेन मीटर बॉक्स में गया वो फोर एम एम का है, ठीक है। अगर एमसीबी से मेन बॉक्स का 2.5 होता तो प्रॉब्लम हो जाता, तो मुझे जो मेन मीटर तक ये 2.5 mm को खींचना पड़ता, तो, तो बहुत खर्चा लग जाता, क्योंकि ये बहुत ही कॉस्टली है। इसमें डेढ़ हज़ार का मैंने वायर लाया है, थोड़ा सा रह गया है। तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में Link दे दूंगा, आप चेक कर सकते हैं, ऑनलाइन से भी ख़रीद सकते हैं। और साथ में ये है point seven five M M का वायर, ये आप अर्थिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे घर में जो अर्थिंग का वायर गया है वो point seven five M M ही गया है। मैं किचन का भी थोड़ा काम किया हूँ तो इसीलिए पॉइंट सेवन फाइव किया है। मगर एसी के लिए जो मैंने अर्थिंग किया है वो मैंने one point five M M की वायर से ही किया है। तो जैसे कोई प्रॉब्लम ना हो इसीलिए, मगर आप पॉइंट सेवन फाइव एम एम के वायर से भी दे सकते हैं। तो किसका क्या प्राइस है डिस्क्रिप्शन में मैं दे दे दूँगा, आप अच्छा वाला वायर यूज़ कीजिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका पास में ही है mcb box हो या मीटर बॉक्स हो, तो आपको दो से ढाई हज़ार रुपये तो लग ही जाएगा, क्योंकि ये बॉक्स सेटअप करना है और एमसीबी लगाना है, पूरा मिस्त्री का खर्चा है। मेरा प्राय ढाई से तीन हज़ार रुपये लग गया है इसमें। तो मगर कीजिए, एक बार ही कीजिए, अच्छे से कीजिए, तो आपको एसी का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। वायर का ध्यान ज़रूर से रखिए।